दूसरा ये जो ऑक्सीजन के लिए पर्याप्त राज्य में किस तरह का व्यवस्था किया जाए?
नहीं, अभी तक राज्य को 214 मेट्रिक टन ऑक्सीजन का आवंटन किया गया है। आ, उसी आवंटन के आलोक में अभी ऑक्सीजन का उठाव भी हो रहा है और राज्य के सभी सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटलों में आ, मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति भी की जा रही है। अभी जितनी ऑक्सीजन की उपलब्धता है वो आपूर्ति की जा रही है, लेकिन मरीजों की जो संख्या बढ़ रही है उसके अनुसार हम सब लोगों का अनुमान है कि अगले कुछ दिनों में 300 मेट्रिक टन की ज़रूरत बिहार को पड़ेगी और इसके लिए केंद्र सरकार से हम सब लोगों ने आग्रह किया है कि जो बिहार का कोटा निर्धारित है उसको बढ़ाया जाए ताकि आगे आने वाले समय में हम और ऑक्सीजन का उठाव कर सकें, लोगों को दिक्कत नहीं हो। अभी कहीं दिक्कत नहीं है, सभी जगहों पे पर्याप्त ऑक्सीजन उपलब्ध हो रहा है। इसके अलावे भारत के सरकार के द्वारा पाँच पीएसए प्लांट लगाए जा रहे हैं पूर्व के निर्णय से और अभी वर्तमान में पंद्रह और अन्य जगहों पर ऑक्सीजन प्लांट लगाने का निर्णय भारत की सरकार ने किया है। तो एक तरफ जहां केंद्र की सरकार की तरफ से ये प्रयास हो रहे हैं, वहीं राज्य की सरकार की तरफ से भी हमारे सभी मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन के क्रायोजेनिक टैंक लगाने का आदेश दे दिया गया है। इसके अतिरिक्त ऑक्सीजन के उत्पादन की क्षमता को हम कैसे बढ़ाएं और रिफिलिंग की क्षमता को कैसे बढ़ाएं, उसके लिए उद्योग विभाग भी लगातार काम कर रहा है।
तो एक अपील दे दीजिए लोगों को आज कोरोना से।